फ्रेंड्स महरास्टा नीट काउंसिलिंग 2020 फर्स्ट और सेकेंड राउंड महरास्टा का स्टेट कोटा प्लस और इंडिया कोटा के फर्स्ट और सेकेंड राउंड के बाद क्या रहा कट ओफ डिफरेंट काटेगरी के लिए जन्रल, SC, OBC, ST, NT, BJ, जितनी भी काटेगरी है मह महरास्टा में EWS प्लस पीएच कंडिडेट्स के लिए, डिफरेंट काटेगरी में लास्ट कट ओफ, लास्ट मार्क्स, मेल प्लस फीमेल काटेगरी के लिए, स्टूडेंट के लिए कितने रैंक पर एड्मिशन हुआ, किस कॉलेज में, और लास्ट रैंक क्या गया, डिफर इंफरमेशन हम आप लोगों के साथ शेर करने वाले हैं इस वीडियो में, यू प्लीज इस्टेट्यून विद मेलिकाविन मैं हूं अमित आप देखना हैं मिलिकाविन के यूट्यूब चैनल दोस्तों, क्विकली से आईए देख लेते हैं, महारास्ट्रा नीट काउंसलिंग, फर्स्ट और सेकेंड राउंड के बाद, 2020 में, कितना कट ओफ गया, 2021 के जितने भी नीट के स्प्रेंट्स हैं, आफ गया है, किस कैटेगरी का, किस मार्क्स पर और किस राउंड पर अनुशन हुगा है, सो फ्रंट इस्ट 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 है, महारास्टा सेकेंड राउंड के अलॉट्मेंट की, महासी एटी की वेबसाइट पर नीट के जब टैप पर आप लोग विजिट करते हैं, जहां भी कावर्मेंट प्लस प्राइवेट प्लस जितने भी कैटेगरी हैं, वो सब का जो अलॉट्मेंट हुआ है, यानि सारे कैंडिडेट्स की अलॉट्मेंट की ये लिस्ट होती है, इसको आप एजिली वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन इस पीडियाप से अगर आपको लास्ट कट ओफ जारना हो, कि लास्ट किस कॉलेज में किस नंबर पर एड्मिशन हुआ है, या फिर कैटेगरी वाइस किस मार्क्स का एड्मिशन लास्ट हुआ है, यानि सेकंड राउन के रिजल्ट के बाद किस कैटेगरी में लास्ट मिनिममम रैंक पर क्या एड्मिशन ह हुआ है और जो minimum marks required थे वो कितना था तो friends यह बहुत ही मुश्किल होगा इसको यहां से analysis करना लेकिन मेट कवेंग की पूरी टीम ने इसकी analysis की analysis करने के बाद data को shortlist किया और वो data हम आपके सामने अब रख रहे हैं इस video के थूँ यहां पर हमने एक exam prepare किया है आपके लिए पहले हम government की बात करेंगा और उसके बाद private की then first government की जितने भी categories है open SC ST VJ NT NT 2 3 OBC और EWS तो यहां पर complete detail आपके सामने फ्रेंड्स open category का minimum marks महरास्टा में round two counseling के बाद required था 572 यहनि 572 प्लस इसके उपर जो भी candidates थे हैं उनको महरास्टा में allotment हो गया AIR गया है open category के लिए 34622 male candidates के case में है यह female के अगर हम बात करते हैं women की तो यह गया है 575 33,047th rank holder को college मिला है last audit right SCO ST में यह गया है 13480 ST के case में 266,396, VJ, NT1, NT2, NT3 friends यह सभी जो भी scores है यहाँ पर यह tab है need marks का यह state merit list है और यह all India rank के इसको आप यहां से देख सकते हैं अपने future reference के लिए इसको यूज करता है 2021 में अगर कोई भी experience है जो जानना चाहता है मारा स्टा का cut off की minimum कितने पर college मिलेगा difference round 2 में 2019 में और 2020 का यह जो पूरी analysis है 2019 में BC के आसपास था लेकिन marks में बड़ा difference है 2020 में लेकिन आपको ध्यान रखना है AIR AIR के अगर हम बात करें तो all India ranking यानिया ranking 19 में 2019 में बहुत इसे lower पे था 2020 में यह बढ़ गया क्यूंकि colleges एड़ वे और कई सारे seats एड़ वे government प्लस private दोनों में जिसके जासे यह rank जो है यह down गया है लेकिन marks अब गया है क्यूंकि इस बार जो percentile score था वो साफ ही high गया था सारे candidates का right क्यूंकि जो टॉपर्स थे उनका 720 marks आया था जिसके वज़े से percentile high चला गया और लेकिन rank की अगर हम बात करें तो rank अहां पर open के लिए minimum marks इर्गाट 520, state merit list 6130 and all india rank 7450 यह उनको college मिल गया है अगर वो प्राइवेट में जाना चाहते थे तो यह male candidates के case में है female के case में यह 521 गया है OBC यह सारी categories आपके सामने हैं आप अपने future reference list को use कर सकते हैं अगेर यह gender का column है यह category का column है और यहां बनीट marks है और यह है state merit list और यह all india rank friends यह last marks है last rank holder है जिनका की admission होगा second round में मौपप में government plus private दोनों में यह थोड़ा सा down जाएगा बहुत जादा down जाने के उम्मीद नहीं है क्योंकि जो भी seat cancel होगी उसके बाद जो waiting list में होगे उनका admission होगा तो यह बहुत जादा नीचे नहीं आने वाला है so अगर आप 2021 की preparation कर रहे है यानि 2021 के अगर आप preparation कर रहे है नेट की then friends आपको यह marks मान के चलना है इससे ऊपर ही रखना है आपको अपने category के वाईस marks तो यह तो target होगे लेकिन आपको main ध्यान देना है rank पे यानि marks जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा करने के उम्मीद रखे आप लोग और rank अच्छा करिए ताकि अच्छे rank होगे तो definitely आपका admission किसी ने किसी एक अच्छे colleges में होगा यह दो list friends मैं यहाँ वीडियो में आप लेओं के सामने medical wing की team ने इसके analysis की और यह present कर रहे हैं हम आपके पास आप अपने future reference के लिए इसको use करते हैं कोई भी question है friends starting में वीडियो के जो whatsapp number show हो रहा था आप उसमें whatsapp कर सकते हैं कोई भी question आपका है नी 2021 को लेके 20 के cutoff को लेके then friends आप हमें comment कर सकते हैं हमारा जो number show हुआ है वीडियो के starting में आप हमें वहाँ पर whatsapp भी कर सकते हैं next video में friends बात करेंगे गुजरात की और वेस्ट बंगॉल के round 2 के cutoff के बाद क्या minimum marks required था illumination के लिए MBBS plus BDS और BHMS BOMS and BMS के लिए so friends how was this video if you like this video please do share this content with your friends as well as please do not forget to subscribe our channel so that you never miss an important update regarding NEED 2021 thank you for watching medical week thanks a lot